नमस्कार, Manu Delsaria Classes में आपका स्वागत है। आज हम वैदिक काल के बारे में पढ़ेंगे। हमने पाषाण काल के बारे में पढ़ लिया था, हिस्ट्री को हम शुरू से पढ़ रहे हैं, उसका एक वीडियो मैंने डाल दिया, संपूर्ण प्राग ऐतिहासिक काल। उसके बाद में आता है अपना वैदिक काल। वैदिक काल इसमें पूरा कंप्लीट वैदिक काल, इसमें जितने भी क्वेश्चन बनते हैं, जितने भी इंपॉर्टेंट बातें हैं वैदिक काल की, वो संपूर्ण इस वीडियो में है। उसके बाद में नेक्स्ट वीडियो में हम संपूर्ण मौर्य काल पढ़ेंगे। तो वैदिक कालीन जो वैदिक काल है उसको दो भागों में बांटा गया है, एक तो ऋग्वैदिक काल और एक उत्तर वैदिक काल। ऋग्वैदिक काल कौन सा है जिसमें क्या होती है, ऋग्वेद की रचना होती है, उसे बोला गया है ऋग्वैदिक काल, जो माना गया है पंद्रह सौ ईसा पूर्व से लेके एक हज़ार ईसा पूर्व के मध्य का जो काल है वो माना गया है ऋग्वैदिक काल का टाइम पीरियड। उत्तर वैदिक काल का टाइम पीरियड है वो एक हज़ार ईसा पूर्व से लेके छः सौ ईसा पूर्व तक का जो टाइम पीरियड माना गया है वो उत्तर वैदिक काल का माना गया है। तो ऋग्वैदिक काल का टाइम पीरियड कितना है, पंद्रह सौ से लेके एक हज़ार ईसा पूर्व का जो काल है ऋग्वैदिक काल है, जिसमें ऋग्वेद की सबसे पहले ऋग्वेद की रचना हुई थी, इसलिए इसे ऋग्वैदिक काल मानते हैं। और उत्तर वैदिक काल है, इसमें सोमवेद और अथर्ववेद अपने वेद हैं, सोमवेद और अथर्ववेद की रचना होती है उत्तर वैदिक काल में, जिसका टाइम पीरियड था एक हज़ार से लेके छः सौ ईसा पूर्व। वैदिक काल को कितने पार्टों में बांटा गया है, दो पार्टों में बांटा गया है, ऋग्वैदिक काल और एक उत्तर वैदिक काल। ऋग्वैदिक काल में ऋग्वेद की रचना होती है और उत्तर वैदिक काल में रचना हुई है सोमवेद और अथर्ववेद की। जो वैदिक काल है इसका विभाजन है वो करने वाले थे विंटर निट्ज। विंटर निट्ज नाम के व्यक्ति ने वैदिक काल का क्या किया है, विभाजन किया है। वैदिक काल का विभाजन करने वाले थे विंटर निट्ज। ये नाम है आपको याद रखना है। वैज्ञानिक का क्या नाम है, विंटर निट्ज ने वैदिक काल का विभाजन किया था, ऋग्वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल। ऋग्वैदिक काल पंद्रह सौ से लेकर एक हज़ार ईसा पूर्व, जबकि उत्तर वैदिक काल है वो एक हज़ार ईसा पूर्व से लेकर छः सौ ईसा पूर्व तक माना गया है। ऋग्वैदिक काल में ऋग्वेद की रचना होती है, जबकि उत्तर वैदिक काल में रचना हुई है सोमवेद और अथर्ववेद की। अब अपने जो आर्य हैं, आर्यों के मूल स्थान के संबंध में विभिन्न प्रकार के विचार हैं, मत हैं, उनको हमने हमें पढ़ना है, जिसमें क्या दिया जाता है, विचार दे रखा दे रखा रहता है और उसे पूछा जाता है कि ये विचार किसके हैं। तो मैक्स मूलर महोदय क्या बताते हैं कि जो आर्य हैं वो आर्य क्या कहाँ से आए हैं, मध्य एशिया के निवासी हैं। तो मैक्स मूलर ने आर्यों के विचार क्या रखे कि आर्य मध्य एशिया से आए हैं या मध्य एशिया के निवासी हैं, ये मैक्स मूलर के विचार हैं। गाइल्स क्या बोलते हैं कि जर्मनी में डेनब्यू नदी के आसपास आर्य हंगरी में से आए हैं, ये गाइल्स की के विचार हैं। तिलक क्या बोलते हैं कि ये उत्तरी ध्रुव के निवासी थे, आर्कटिक के निवासी है, जो कहाँ गए, भारतवर्ष में आ गए।
दयानंद सरस्वती है वो ये बोलते हैं कि जो आर्य हैं उनका मूल स्थान था तिब्बत। मैक्स मुलर ने कहाँ बताया बताया है कि आर्य कहाँ से आए? मध्य एशिया से। गाइल्स क्या बताते हैं कि ये डेनबू नदी के आसपास वाले क्षेत्र में रहते थे, वहाँ से आए हैं। गाइल्स के अनुसार तिलक ने क्या कहा है कि आर्कटिक यानी उत्तरी ध्रुव से आए हैं आर्य। दयानंद सरस्वती वो मूल स्थान बताते हैं तिब्बत। राजबली पांडे नाम है, राजबली पांडे हैं वो मध्य प्रदेश से मानते हैं आर्यों का निवास स्थान, मूल निवास स्थान मध्य प्रदेश माना माना है राजबली पांडे ने। डी एस त्रिदेव नाम है डी एस त्रिदेव, उन्होंने मुल्तान को माना है आर्यों का मूल निवास स्थान। जो अपनी बुक आती है एनसीईआरटी, वो आल्पस पर्वत के आसपास यानी यूरोप है वहाँ से आर्यों का जन्म माना है। आल्पस पर्वत के आसपास मूल स्थान है आल्पस पर्वत के आसपास जो यूरोप में है एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग। गंगानाथ झा, गंगानाथ झा है वो क्या बताते हैं आर्यों का मूल मूल निवास स्थान बरमासी प्रदेश को मानते हैं। अविनाश चंद्रदास, अविनाश चंद्रदास है वो बताते हैं कि जो आर्य हैं उनका मूल स्थान था सप्त सिंधु क्षेत्र। तो क्वेश्चन ऐसे बनता है कि सप्त सिंधु क्षेत्र है वो निम्नलिखित में से आर्यों का मूल स्थान किसने बताया था? तो अविनाश चंद्र दास ने बताया था। ब्रह्मश्री प्रदेश गंगानाथ झा ने बताया था। एनसीईआरटी के अनुसार अपने कहाँ से आए हैं आर्यों का मूल निवास स्थान है आल्प्स पर्वत के आसपास का। डी एस त्रिदेव ने मुल्तान बताया है आर्यों का मूल निवास स्थान। राजबली पांडे उन्होंने मध्य प्रदेश बताया है। दयानंद सरस्वती ने तिब्बत को बताया है। तिलक ने बताया है उत्तरी ध्रुव का निवासी मूल निवास स्थान। गाइल्स के अनुसार क्या है ड्यूनबी नदी के आसपास का जो क्षेत्र है वो आर्यों का मूल स्थान है। मैक्स मूलर ने आर्यों का मध्य एशिया के बारे में बताया कि आर्य हैं उनका मूल स्थान था मध्य एशिया। अब एक नाम आता है सप्त सिंधु। नेक्स्ट अपनी बात है सप्त सिंधु है क्या? सप्त सिंधु सिंधु नदी व उसकी जो सहायक नदी का जो क्षेत्र क्षेत्र है उस क्षेत्र का ही को ही बोला गया है सप्त सिंधु। ये पूछा हुआ क्वेश्चन है कि सप्त सिंधु किसे कहा गया है? जो सिंधु नदी थी अपनी, उस नदी की जो सहायक नदियां हैं उनके आसपास का जितना भी क्षेत्र है उस क्षेत्र को सप्त सिंधु के नाम से जाना गया है। वर्तमान नाम हम देखेंगे कि पहले क्या नदी थी उसका पहले क्या नाम था और वर्तमान में क्या नाम है, यानी वैदिक नाम, वैदिक काल पढ़ रहे हैं तो वैदिक में उसका क्या नाम था और अब हम इस नदियों को किस नाम से जानते हैं। तो सिंधु नदी है, सिंधु नदी का जो वैदिक नाम या फिर आ सकता है प्राचीन नाम क्या था, तो सिंधु नदी का प्राचीन नाम क्या था? इंडस। झेलम को कहते थे वितस्ता। वितस्ता का प्रयोग है वो ऋग्वेद में वितस्ता का नाम मिलता है, जिसका अब प्रेजेंट टाइम में क्या नाम से जानते हैं हम वितस्ता को? झेलम नदी। अस्कनी, अस्कनी को किस नाम से जानते हैं हम? चेनाब। रावी नदी, रावी नदी का पहले पुराना नाम था परसुनी। व्यास नदी का था विपासा और सतलज का था सतुंदी। ये पुराने नाम है और नए नाम है सतलज, सत, सतलज का सतुंदी था पहले नाम, व्यास का विपासा था, रावी का परसुनी था, चेनाब का अस्कनी था, झेलम का वितस्ता था। तो ये पूछा जाता है कि वर्तमान में हम, वर्तमान में हम झेलम नदी को जिस नाम से जानते थे, ऋग्वेद में उसका क्या नाम मिलता है? तो वितिस्ता मिलता है। उसी प्रकार चिनाब का एस्किनी मिलता है, रावी का परशुनी मिलता है, व्यास का विस विपाशा मिलता है, सतलज है, सतलज का सतुंदी मिलता है। ब्रह्मश्री प्रदेश किसे कहते हैं? सप्त सिंधु प्रदेश तो क्या हो गया? सिंधु नदी के आसपास और सहायक नदियों के आसपास में जो क्षेत्र था उसे सप्त सिंधु प्रदेश कहा गया है। उसी प्रकार ब्रह्मश्री प्रदेश किसे कहा गया है? आर्यों का प्रारंभिक निवास स्थान पंजाब और जो हरियाणा वाला क्षेत्र है उस क्षेत्र को ब्रह्मश्री प्रदेश कहा गया है। ब्रह्मावर्त प्रदेश, ब्रह्मावर्त प्रदेश कौन सा है? सरस्वती व दृषद्वती नदियों के बीच का क्षेत्र है, उसे ब्रह्मवर्त प्रदेश कहा गया है। पंजाब और हरियाणा वाले बीच के क्षेत्र को पहले वैदिक काल में क्या कहा जाता था? ब्रह्मश्री प्रदेश। और ब्रह्मवर्त प्रदेश किसे कहा गया है? सरस्वती और दृषद्वती, ये दो नदियां हैं, उनके मध्य का जो भाग है उन नदियों के मध्य के भाग को ब्रह्मवर्त प्रदेश कहा गया है, जो आर्यों का क्या था? सबसे पवित्र स्थान भी था। आर्यावर्त, आर्यावर्त यानी हिमालय से लेकर विंध्याचल पर्वत के बीच का जो भाग है उसको क्या कहा गया है? आर्यावर्त कहा गया है। सप्त सिंधु प्रदेश किसे कहा गया है? चारों तरफ सिंधु नदी और उसकी जो सहायक नदी है उनके चारों तरफ जो भी क्षेत्र था उसको सप्त सिंधु प्रदेश कहा गया है। ब्रह्मश्री प्रदेश किसे कहा गया है? आर्यों का प्रारंभिक निवास स्थान पंजाब और हरियाणा वाले क्षेत्र को ब्रह्मश्री प्रदेश कहा गया है। ब्रह्मवर्त प्रदेश है वो सरस्वती और दृषद्वती नदियां हैं उनके मध्य का जो क्षेत्र है उसे ब्रह्मवर्त प्रदेश कहा गया है। आर्यावर्त किसे कहा गया है? हिमालय से लेकर विंध्याचल पर्वत के बीच का जो भाग है उसे कहा गया है आर्यावर्त। अब नेक्स्ट बात देखते हैं कि आर्यों की सर्वाधिक महत्वपूर्ण नदी है वो कौन सी है? सिंधु नदी। आर्यों की सर्वाधिक महत्वपूर्ण नदी पूछी जाएगी, सर्वाधिक महत्वपूर्ण नदी कौन सी है? तो सिंधु नदी है। आर्यों की राजनीतिक व्यवस्था कैसी थी? ये तो अलग अलग मत थे और अलग अलग क्षेत्रों के बारे में कहा है, कहा कि इस क्षेत्र को ये कहा जाता था, इस क्षेत्र को ये कहा जाता था। आर्यों के मूल निवास स्थान से संबंधित जो मतभेद थे उनके बारे में हमने पढ़ लिया। अब हम पढ़ेंगे आर्यों की जो राजनीतिक व्यवस्था है वो किस प्रकार से है। तो प्रशासन की जो छोटी इकाई थी वो थी गांव। सभा क्या होती थी? यहाँ पे प्रशासन की सबसे छोटी इकाई आर्यों आर्य वैदिक काल में प्रशासन की सबसे छोटी इकाई थी गांव। सभा कैसी थी? सभा किस प्रकार की थी? वृद्ध बुजुर्गों की जो संस्था है वो वो कहलाती थी सभा, जिसमें सभी क्या होंगे? वृद्ध बुजुर्ग बुजुर्ग रहेंगी, उनकी संख्या कहलाएगी सभा। सभा आज के टाइम की जो राज्यसभा है उसके बराबर थी। तो राज्यसभा में क्या होते हैं? छः साल के लिए चुने जाते हैं। उसी प्रकार से सभा में भी वृद्ध बुजुर्गों की संख्या अधिक थी और सभा इस टाइम के राज्यसभा के बराबर है। समिति है वो जनता का प्रतिनिधि संस्था, यानी जनता के द्वारा जो चुना हुआ रहता था वो संस्था थी, जनता के प्रतिनिधि संस्था थी समिति, जो इस टाइम प्रेजेंट टाइम में क्या है? लोकसभा के समान है।
विद्युत क्या था? विद्युत पूछा हुआ है कि विद्युत क्या था? आर्यों की सबसे पुरानी संस्था विद्युत। प्रशासन की सबसे छोटी इकाई गाँव। सभा क्या होती थी? वृद्ध बुजुर्गों की जो संस्था है प्रेजेंट में राज्यसभा के समान वो कहलाती है सभा। समिति क्या होती है? लोकसभा के समान प्रेजेंट टाइम में, और जनता का प्रतिनिधि जो संस्था होती है वो समिति कहलाती, और वृद्ध बुजुर्गों की संस्था क्या कहलाती? सभा कहलाती। विद्युत क्या कहलाती? आर्यों की सबसे पुरानी जो संस्था है वो कहलाती है विद्युत। सभा और विद्युत, सभा और विद्युत में सबसे महत्वपूर्ण ये बात थी कि इसमें महिलाएँ भी भाग लेती थी। आर्यों का जो सामाजिक व्यवस्था थी वो कबीलों में विभाजित थी। जो आर्य जो रहते थे उनका समाज अगर हम देते देखते हैं तो वो कबीलों में रहते थे, तो कबीलों में विभाजित था आर्यों का सामाजिक व्यवस्थित जीवन। दस राज युद्ध होता है वैदिक काल में, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। दस, दस राज युद्ध, दस राज युद्ध कैसे? ये था रावी नदी के तट के किनारे, रावी नदी का तट था उस किनारे ये दस, दस राज युद्ध हुआ था, जिसमें दस राजाएँ एक साथ थे और एक साथ थे राजा सुदास। यानी एक तरफ तो क्या थे दस राजा, उनके मध्य युद्ध, युद्ध करते हैं, सुदास के साथ में ये दस राजा युद्ध करते हैं, जिसमें दस, दस राजा थे, उनके जो पुरोहित थे वो विश्वामित्र थे। ये पूछा हुआ क्वेश्चन है कि दस राजा जो युद्ध हुआ था उसमें दस राजा थे, उनकी जो मंडली थी उनके पुरोहित कौन थे? तो दस राजाओं के पुरोहित थे विश्वामित्र और सुदास के राजा पुरोहित थे वशिष्ठ। तो ये पुरोहित पूछे हैं कि दस राजा, दस राजा थे उनके पुरोहित थे विश्वामित्र, सुदास के पुरोहित थे वशिष्ठ। और इसमें दस, जो दस राज युद्ध हुआ था रावी नदी के तट के किनारे, उसमें जीते थे सुदास। रतनीन क्या होते हैं? रतनीन हम किसे कहेंगे? ऋग्वैदिक काल में बारह अधिकारियों का जो समूह है जिसमें राजा भी शामिल होते थे, होता है, उसे क्या कहा जाता था? रतनीन। रतनीन यानी ऋग्वैदिक काल में बारह अधिकारियों का समूह, टोटल कितने हैं? बारह, जिसमें राजा भी शामिल है। तो पूछा, पूछा जा सकता है कि ऋग्वैदिक काल में रतनीन क्या है, तो राजा सहित टोटल कितने हैं? बारह अधिकारी हैं। महर्षि, महर्षि क्या होती है? महर्षि किसे कहते हैं? पटरानी, जो मुख्य रानी होती है उसको जो अब हम क्या बोलते हैं? पटरानी बोलते हैं। पटरानी सबने सुना हुआ नाम है, उसे क्या बोलते थे वैदिक काल में? महर्षि। सूत क्या होती है? रथ सेना का जो सेना नायक है उसे सूत कहते हैं। छता क्या होगा? प्रतिहारी, द्वारपाल है उसे कहते हैं छता। रथ सेना का सेनानायक सूत कहलाता, पटरानी को महर्षि कहते, प्रति यानी द्वारपाल को छता कहते थे। कोषाध्यक्ष यानी जो कोष की निगरानी रखता, कोष का अध्यक्ष होता उसे बोलते हैं कोषाध्यक्ष। कोषाध्यक्ष कौन था? कोषाध्यक्ष को क्या कहा जाता था? संग्रहिता। वित्त मंत्री, वित्त मंत्री को क्या कहते थे? भागदूत। भागदूत किसे कहा गया है? वित्त मंत्री को। और राजा के साथ जो पासे खेलने वाला था उसे बोलते अक्सवाप। अक्सवाप किसे कहते? जो राजा के साथ में पासा खेलने का काम करता था। राजा का मित्र को क्या कहा गया है? पा, पालागल। पालागल राजा के मित्र, राजा का जो मित्र होता है उसे बोलते पालागल। दुर्ग का रक्षक पूरब कहलाता था। दुर्ग के रक्षक को क्या कहा गया है? पूरब कहा गया है। ये पूछा हुआ क्वेश्चन है कि दुर्ग के रक्षक को वैदिक काल में क्या कहा जाता था?
तो पूरब कहा जाता था। परिवार का मुखिया क्या कहलाता? कुलप कहलाता था। दोबारा देखो, राजा की रानी पटरानी को क्या कहा जाता? महसी कहा जाता। जो रथ की सेना, रथ सेना का जो सेनानायक होता है उसे सूत कहते थे। जो द्वारपाल था उसे छता कहते थे। कोषाध्यक्ष था उसे संग्रहिता कहते थे। जो वित्त मंत्री था उसे बाघदूत कहते थे। और राजा के साथ में जो पासा खेलते थे उसे अक्षवाप कहते थे। जो राजा का मित्र होता उसे पालागल कहते। दुर्ग का जो रक्षक है उसे पूरब कहते। और परिवार का जो मुखिया होता उसे क्या कहते? कुलप कहा जाता था। अब इसका हमने क्या पढ़ी? राजनीतिक व्यवस्था के बारे में पढ़ा। अब सामाजिक जीवन कैसा था? सामाजिक जीवन अगर हम देखें वैदिक काल का तो पितृसत्तात्मक था। यहाँ पे जो पितृसत्तात्मक और माता सत्तात्मक दो बातें होती हैं, जिसमें माता की प्रधानता होती। परिवार में माता अगर मुखिया होती तो वो मातृसत्तात्मक होते, पितृसत्तात्मक मुखिया कौन होंगे? पिता होंगे। महिलाओं के द्वारा वैदिक संकलन किया गया, जैसे घोषा, अमला, निरावरी, सिकता, लोपा, लोपामुद्रा, विश्व, विश्ववारा, ये सभी महिलाओं के नाम है जो वैदिक, जिन्होंने क्या किया है, वैदिक का संकलन किया है। दो विदुषियाँ भी मिली हैं, गार्गी और मैत्री, ये वैदिक काल की दो विदुषियाँ हैं। तो इसे प्रमाण मिलता है कि जो महिलाओं की स्थिति थी वो काफ़ी अच्छी थी। यहाँ पे महिलाओं के द्वारा वैदिक संकलन किया गया है। इसमें संकलनकर्ताओं के नाम है घोषा, अपला, निरावरी, सिकता, लोपामुद्रा और विश्ववारा। दो विदुषियों के नाम मिलते हैं, गार्गी और मैत्री। ऋग्वेद ऋग्वेद का जो दसवें मंडल में पुरुष सूक्त में ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र की उत्पत्ति का वर्णन मिलता है। तो ये जो, ये जो वर्ण व्यवस्था है इसके आ, सबसे पहले प्रमाण ऋग्वेद में मिलते हैं। और ऋग्वेद का कौन सा मंडल है? दसवें मंडल में हमें प्रमाण मिलता है। दसवें मंडल के पुरुष सूक्त में ब्राह्मण, क्षेत्र, वैश्य और शूद्र की उत्पत्ति का हमें ब्राह्मण मिलता है। और इसमें दसवें मंडल में यह बताया गया है पुरुष सूक्त में कि जो प्रजापति है उनके द्वारा इनका निर्माण होता है। प्रजापति का जो मुख होता है उसे ब्राह्मण की उत्पत्ति होती है। क्षत्रिय वो भुजा से उत्पन्न हुए हैं, वैश्य हैं वो जांग से पैदा हुए हैं और शूद्र हैं वो पैरों से उत्पन्न हुए हैं। ये प्रजापति के मुख से कौन उत्पन्न हुआ है? ब्राह्मण, भुजा से क्षत्रिय, जांग से वैश्य और पैरों से शूद्र हुए हैं। ये ऋग्वेद के दसवें मंडल के पुरुष सूक्त में इनके बारे में जानकारी हमें मिलती है। जो पत्नी थी वैदिक काल में पत्नियों को अर्धांगिनी माना जाता था। स्त्री विरोधी कोई भी कुप्रथा जैसे बाल विवाह है, ये सभी कोई भी जितनी भी कुप्रथाएं हैं वो इस टाइम में कोई भी प्रचलित नहीं थी। स्त्रियों का अच्छा सम्मान मिलता था। वो क्या करती थी, वैदिक उच्चारण भी करती थी, वैदिक वेदों का संकलन भी करती थी, विदुषियाँ भी मिली हैं। ये प्रमाण मिलते हैं कि यहाँ पे स्त्री विरोधी कोई भी कुप्रथा प्रचलित नहीं थी। अमाजू किसे कहते हैं? तो अमाजू यानी आजीवन अविवाहित रहने वाली महिला होती है उसे बोलते थे अमाजू। अमाजू क्या हो गई? आजीवन अविवाहित रहने वाली महिला को क्या कहा जाता है वैदिक काल में? अमाजू। अनुलोम क्या होता है? ये विवाह के प्रकार है अनुलोम और प्रतिलोम। और अनुलोम क्या होता है?
विवाह का एक प्रकार, जब लड़की क्या होती है, ब्राह्मण, और एक लड़का क्या होता है, क्षत्रिय, उन दोनों के मध्य विवाह होता है तो वो क्या कहलाएगा, अनुलोम। अनुलोम में लड़की क्या है, ब्राह्मण है, जबकि प्रतिलोम में अगर लड़की क्षत्रिय है और लड़का ब्राह्मण है तो उसे क्या बोलेंगे, प्रतिलोम विवाह। पुत्री का उपनयन संस्कार होता था। उपनयन से क्या अर्थ होता है, शिक्षा का आरंभ, यानी पुत्री जो लड़कियां थी उनको भी क्या करते थे, उपनयन संस्कार करवाते थे। अब आर्यों के देवता, आर्यों की हमने क्या कर ली, राजनीतिक व्यवस्था देख ली, उनके सामाजिक जीवन का कैसा था, पितृसत्तात्मक था, उसके बारे में हमने देख लिया। अब आर्यों के देवता, आर्यों के सबसे पहले प्रमुख देवता है अग्नि देवता। अग्नि देवता की पत्नी है स्वाहा। तो अग्नि देवता की पत्नी को क्या बताया गया है ऋग्वेद आर्यों के देवताओं के रूप में? तो पहले तो अग्नि देवता, अग्नि देवता की पत्नी है स्वाहा है। पृथ्वीलोक के देवता अग्नि देवता को माना गया है और पुरोहितों के देवता भी कौन है, अग्नि देवता है। युद्ध, आंधी और तूफान, झंझा और बिजली चमकाने वाले, उनको भी इनको ये क्या मानते थे, देवता मानते थे। युद्ध के, आंधी के, तूफान के, झंझा को, झंझा होती है बिजली चमकना, उसको ये झंझा बोलते थे, जो आर्यों के देवता के रूप में इनको पूजते थे। वर्षा के देवता के रूप में इंद्र को पूजते हैं और इंद्र का नाम हमें पुरंदर भी देखने को मिलता है। और जो इंद्र की जो पत्नी थी वो उनका नाम था इंद्राणी। पुरंदर होता है किलों को तोड़ने वाला, तो उनकी इंद्र की पत्नी का क्या नाम मिलता है, इंद्राणी मिलता है। और अग्नि की पत्नी, अग्नि की पत्नी है उसका नाम मिलता है स्वाहा। एक वरुण देवता के बारे में, ये तो युद्ध, आंधी, तूफान, झंझा देवता है, वर्षा के देवता थे इंद्र और अग्नि के देवता हैं अग्नि देवता। वरुण देवता, वरुण देवता के बारे में भी हमें जानकारी मिलती है वैदिक काल में आर्यों के देवता के रूप में कर्तस्य गोपा, वरुण देवता है उनको माना गया, कर्तस्य गोपा भी कहा है, जो ऋतुओं के देवता के रूप में वरुण देवता को जाना जाता था, जो नदी, जल, समुद्र, नैतिकता, आचरण, प्रकृति के विनियामक देवता के रूप में भी वरुण देवता के रूप, वरुण देवता को मानते थे। वरुण देवता को असुर भी माना गया है। वरुण देवता को क्या माना गया है, असुर भी माना गया है। एक पुस्तक है जंद एवता, जेंद अवेता है, उसमें वरुण को अहुर मजदा कहा गया है। ये क्वेश्चन पूछा हुआ है, फर्स्ट ग्रेड में पूछा हुआ है, इसलिए मैंने इसको लिखा है कि जेंद एवेता वरुण को क्या कहा गया है, अहुर अहुर मजदा कहा गया है। ये पुस्तक है जंद एवता, जिसमें वरुण देवता को अहुर मजदा कहा गया है। सोम देवता, सोम देवता पृथ्वी लोक के देवता माने गए हैं। पृथ्वी लोक के देवता और कौन है, अग्नि देवता है। आर्यों के देवताओं के रूप में अग्नि देवता क्या है, पृथ्वी लोक के देवता, और पृथ्वी लोक के देवता ही क्या है, सोम देवता है। सोम एक पौधा है, पौधा है जिससे क्या प्राप्त होती है, सोमरस प्राप्त होती है। और ये जो सोमरस का जो पौधा है वो मुंजवत पर्वत में पाया जाता है। ऐसा लिखा हुआ मिला है कि जो सोमरस है वो एक सोमरस एक पौधा है और वो पौधा हमें मुंज पर्वत से पाया जाता था। जो मुंज पर्वत किसको बोलते थे, हिमालय को बोलते थे। तो सोम देवता पृथ्वी के लोक देवता है। सोम, सोम पौधे से सोमरस प्राप्त करते थे और जो सोमरस का जो पौधा है वो कहाँ से प्राप्त होता है, सोम का पौधा मुंजवत पर्वत से प्राप्त होता था।
अब वैदिक के साहित्य, वैदिक के साहित्य के बारे में देखें, वेद का अर्थ क्या होता है? वेद का अर्थ होता है जानना या ज्ञान। तो वेद का अर्थ पूछा जाए तो वेद का अर्थ होता है जानना या ज्ञान। वेद है वो विद धातु से बना हुआ है। आपका जो वेद है वो किससे बना हुआ है? विद धातु से बना हुआ है। और वेद का प्रमुख अर्थ होता है जानना या ज्ञान प्रदान करना। वेद अकाट्य व अपौरुषेय, ये पूछा हुआ क्वेश्चन है कि वेद क्या है? अपौरुषेय। अपौरुषेय का क्या अर्थ होता है कि इनको पुरुषों के द्वारा रचित नहीं किया गया है, इनको देवताओं ने रचा है। वेद क्या है? अपौरुषेय और अकाट्य हैं। वेद क्या होते हैं? दिव्य होते हैं। वेद ज्ञान के भंडार हैं। वेदों की संख्या अगर हम देखते हैं तो वेदों की संख्या चार है, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। इन वेदों की संख्या आपको याद रखनी है। वेदों की संख्या कितनी है? वेदों की संख्या चार है, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद, ये वेदों की संख्या है। पर सबसे पहले हम पढ़ेंगे ऋग्वेद को। ऋग्वेद में हम देखते हैं तो, तो टोटल कितने मंडल हैं? दस मंडल हैं। और ये जो ऋग्वेद है, ऋग्वेद में देवताओं की स्तुति में रचे गए मंत्रों का क्या किया गया? संकलन किया गया है। जो दस मंडल है इसमें देवताओं की स्तुति में रचे गए मंत्रों का संकलन मिलता है। इसमें दो ब्राह्मण है। ऋग्वेद के रचयिता कौन है? दो ब्राह्मण है, ऐतरेय और कौशिकी, और दो ही उपनिषद उपनिषद हैं। तो ये दो ब्राह्मण है, ऐतरेय और कौशिकी, और दो ही उपनिषद उपनिषद है इनके, ऐतरेय और कौशिकी। ऋग्वेद में कितने मंडल हैं टोटल? दस मंडल हैं। और ऋग्वेद की रचना किस रूप में की गई है? मंत्र मंत्र लिखे गए हैं इसमें, देवताओं की स्तुति में रचे गए मंत्रों का संकलन है ऋग्वेद में। दो दो ब्राह्मण है, ऐतरेय और कौशिकी, और दो ही उपनिषद हैं, ऐतरेय और कौशिकी। ऋग्वेद, यजुर्वेद और सामवेद। ऋग्वेद को, यजुर्वेद और सामवेद को मिला के क्या कहा गया है? वेद त्रयी नाम दिया गया है। ये पूछा हुआ क्वेश्चन है कि ऋग्वेद, यजुर्वेद और सामवेद को मिला के क्या कहा गया है? तो वेद त्रयी कहा गया है। नेक्स्ट आता है यजुर्वेद। ऋग्वेद की रचना के किस रूप में की गई है? देवताओं की स्तुति में रचे गए मंत्रों के रूप संकलन के रूप में। अब यजुर्वेद की रचना किस प्रकार से की गई है? यज्ञ के दौरान पढ़ाए जाने वाले जो मंत्रों का संकलन है वो इस यजुर्वेद में हमें मिलता है। यजुर्वेद में क्या मिलता है? यज्ञ के दौरान पढ़ाए जाने वाले मंत्रों का संकलन मिलता है यजुर्वेद में। इसके दो भाग हैं, यजुर्वेद के दो भाग हैं, एक तो शुक्ल यजुर्वेद है और एक है कृष्ण यजुर्वेद। ऋग्वेद आप समझ गए, जिसमें देवताओं की स्तुति के लिए क्या लिखे गए हैं? मंत्र लिखे गए हैं। यजुर्वेद में जो यज्ञ किया जाता है, देवताओं को प्रसन्न करने के लिए यज्ञ किए जाते थे, तो यज्ञ करने के दौरान जो पढ़े जाते हैं मंत्र, उनका संकलन है। सामवेद में क्या है? गाए जाने मंत्रों का संगम संकलन है, यानी जो मंत्र गाए जाते हैं, गा के जो मंत्रों का उच्चारण होता है, यानी गाए जाने वाले मंत्रों का संकलन है, वो सामवेद में होता है। भारतीय संगीत का प्रथम ग्रंथ है ये सामवेद।
क्वेश्चन आ जाए कि भारतीय संगीत का प्रथम ग्रंथ कौन है? तो प्रथम ग्रंथ का नाम है सामवेद, जो भारतीय संगीत का प्रथम ग्रंथ है और भारतीय संगीत का जनक भी सामवेद को ही माना जाता है, जिसमें मंत्रों का उच्चारण, मंत्रों का संकलन है वो भी गाए जाने की विधि के द्वारा, यानी गाए जाने वाले मंत्रों का संकलन कौन से वेद में है? तो सामवेद में है, जो भारतीय संगीत का प्रथम ग्रंथ भी है और भारतीय संगीत का जनक भी है सामवेद। अथर्ववेद में क्या है? अथर्ववेद में जादू टोने, तंत्र मंत्र और शादी विवाह संबंधी जितने भी मंत्र हैं वो अथर्ववेद में हमें मिलते हैं। अब ऋग्वेद के दस मंडल हैं। हमने सबसे पहले ये पढ़ा था कि ऋग्वेद में क्या मिलता है, देवताओं की स्तुति के लिए जो मंत्र है वो इसमें संकलन किए गए हैं, जिसमें दस मंडल हैं। दस मंडल में से जो दो से लेके सात तक हैं वो तो क्या है, पुराने मंडल हैं, उनका पहले जब ऋग्वेद बना था तभी हो गया था, उसके बाद में जोड़े गए थे। पहला और जो दसवां है वो बाद में जोड़े गए हैं। जो संकलन करता है वो विश्वामित्र, वामदेव, अत्रि, भारद्वाज, गुत गुत संवद, कर्णाद, अंग ऋषि, ये सभी, इन सभी ने क्या किया है, इन ऋग्वेदों का संकलन किया है। जो नौवां मंडल है ऋग्वेद का, जो नौवां मंडल है वो सोम देवताओं को समर्पित है और दसवां मंडल है वो चार वर्णों की उत्पत्ति के बारे में हमें बताता है। दसवें मंडल के, ऋग्वेद के दसवें मंडल के पुरुष सूक्त में हमें ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र के बारे में जानकारी मिलती है और नौवां मंडल है वो सोम देवता को समर्पित है। अब आरण्यक क्या होते हैं? आरण्यक होते हैं दार्शनिक ग्रंथ। आरण्यक किसे कहा गया है? आरण्यक होते हैं दार्शनिक ग्रंथ, जो उनकी कुल संख्या कितनी है? आरण्यक की टोटल संख्या सात है। आरण्यकों से ही क्या हुआ है? उपनिषदों का विकास हुआ है। ये इंपॉर्टेंट लाइन है कि जो उपनिषद जो उपनिषद हैं अपने, उन उपनिषदों का विकास कहाँ से हुआ है? तो आरण्यकों से ही क्या हुआ है? उपनिषदों का विकास हुआ है। टोटल अपने क्या है, आरण्यक कितने हैं? सात हैं। और आरण्यक क्या होते हैं? दार्शनिक जो ग्रंथ होते हैं उन्हें कहा गया है आरण्यक। जंगल में रहकर ये जो आरण्यक हैं उनमें उनके द्वारा क्या की जाती है, इन ग्रंथों को अगर पढ़ा जाता है, टोटल जो आरण्यक हैं, दार्शनिक ग्रंथ हैं, उन ग्रंथों को अगर पढ़ना है तो जंगल में रहकर अध्ययन और अध्यापन का कार्य किया जाता है इन आरण्यक दार्शनिक ग्रंथों का। ब्राह्मण वेदों, जो ब्राह्मण है वो क्या होते हैं? ब्राह्मण होते हैं वेदों की व्याकरण, वेदों का सरल व्याख्या करते हैं ब्राह्मण। उन्हें ब्राह्मण क्या कहा गया है? जो वेदों की व्याकरण और वेदों को सरल व्याख्या करके समझाते हैं वो होते हैं ब्राह्मण। उपनिषद किसे कहा गया है? गुरु के पास बैठकर ज्ञान प्राप्त करने करने वाले उपनिषदों की संख्या है 108 और मुख्य उपनिषद हैं वो टोटल 12 हैं। उपनिषद क्या होते हैं? संख्या में कितने हैं उपनिषद? 108 हैं और मुख्य कितने हैं? 12 हैं। आरण्यक आप समझ गए, आरण्यक क्या होते हैं? दार्शनिक ग्रंथ होते हैं। कुल टोटल संख्या कितनी है? सात है। ब्राह्मण क्या होते हैं? जब वेदों का सरल सरल उच्चारण करके हमें समझाते हैं वो ब्राह्मण है। उपनिषदों की संख्या 108 होती है और मुख्य टोटल अगर 108 में से देखें तो मुख्य उपनिषद 12 ही है। ईस, ऐतरेय, केन, तैत्तिरीय, कंड, कौशिकी, प्रश्न, छांदोग्य, मुंडक, श्वेताश्वतर, मांडुक्य और बृहद दारण्यक, ये सभी उपनिषद हैं। टोटल बारह हैं, ये मुख्य हैं, बाकी एक सौ और बाकी के गौण हैं। टोटल वेद हैं, उपनिषद हैं वो कितने हैं? एक सौ आठ हैं। शंकराचार्य ने दस उपनिषदों पर टीकाएं लिखी हैं। तो शंकराचार्य ने टोटल कितनी टीकाएं लिखी हैं? दस उपनिषदों पर टीकाएं लिखी है। सत्यमेव जयते मुंडको उपनिषद से लिया गया है। तो ये क्वेश्चन पूछा हुआ है कि जो सत्यमेव जयते है वो कहाँ से लिया गया है? तो उपनिषदों के मुंडको उपनिषद है उससे लिया गया है ये। और शंकराचार्य ने टोटल दस उपनिषदों पर क्या लिखी हैं? टीकाएं लिखी हैं। षड दर्शन क्या है? षड दर्शन होता है, ये भी एक दार्शनिक ग्रंथ है। जैसे अरण्यक क्या थे, अपने दार्शनिक ग्रंथ सात हैं, वैसे षड दर्शन दार्शनिक ग्रंथ है। संख्या में कितने हैं? छः हैं। इन छः को पढ़ेंगे हम। सांख्य दर्शन सबसे पहले आता है षड दर्शन में सांख्य दर्शन। सांख्य दर्शन के प्रवर्तक हैं कपिल मुनि, और ये जो सांख्य दर्शन है वो सबसे पुराना दर्शन माना गया है। न्याय दर्शन में न्याय दर्शन है उसके प्रवर्तक है गौतम ऋषि, वैशेषिक दर्शन कणाद, योग पतंजलि, मीमांसा जैमिनी, उत्तर मीमांसा ये बादरायण। ये टोटल छह दार्शनिक ग्रंथ हैं। तो दार्शनिक ग्रंथ में सबसे पहले सांख्य दर्शन, सांख्य दर्शन के प्रवर्तक कौन है? कपिल मुनि, और सबसे पुराना दर्शन है। न्याय दर्शन के कौन है? गौतम ऋषि। तीसरा है वैशेषिक दर्शन, वैशेषिक दर्शन के कणाद है। योग दर्शन है उसके पतंजलि है। मीमांसा के जैमिनी है। उत्तर मीमांसा है उसके ग्रंथ के प्रवर्तक है बादरायण। तो ये सभी अपने छह षड दर्शन हैं, जिन्हें टोटल छह हैं, इसलिए इनको क्या कहा गया है? षड दर्शन कहा गया है। दार्शनिक ग्रंथ है सांख्य दर्शन के प्रवर्तक कपिल मुनि। ऐसा का ऐसा ही पूछा जाता है क्वेश्चन की न्याय दर्शन के प्रवर्तक कौन है? तो गौतम ऋषि हैं। वैशेषिक दर्शन के कौन है? कणाद है। योग के पतंजलि है। मीमांसा के जैमिनी है। उत्तर मीमांसा के हैं बादरायण। ये तो षड दर्शन के बारे में थी। अब पढ़ते हैं वेदांग। वेदांग कितने हैं? टोटल संख्या में छह है वेदांग। वेदों के अध्ययन के लिए वेदांग ज्ञान आवश्यक है। यानी वेदांग हम पढ़ते क्यों हैं? जो टोटल संख्या में छः हैं उनको हम इसलिए पढ़ते हैं कि वेदों का जो हमें अध्ययन करना है उसके लिए पहले हमें क्या करना होगा? वेदांग का ज्ञान लेना आवश्यक होगा। सबसे पहले देखो वेदांग छः हैं, इन छः के बारे में हम पढ़ेंगे कि वेदांग में क्या क्या बताया गया है ताकि हम क्या कर सकें, वेदों को पढ़ सकें, किस वजह से ये आवश्यक है। तो इसमें ऐसे वेदांग में ऐसा क्या है? तो सबसे पहले शिक्षा आती है। शिक्षा में क्या दे रखा है? ये पुस्तकों के नाम है। वेदांग है छः, तो छः ही पुस्तकें हैं। सबसे पहली पुस्तक है शिक्षा। सबसे पहले कौन सी पुस्तक पढ़नी है आपको? अगर वेद पढ़ने हैं, वेदों का अध्ययन करना है तो सबसे पहले शिक्षा। शिक्षा क्या है? वेदों के शुद्ध उच्चारण के लिए आपको सहायता करती है, सपोर्ट देती है शिक्षा, जिसमें बताया गया है कि वेदों का शुद्ध उच्चारण किस प्रकार से हो। तो वेदों के शुद्ध उच्चारण के लिए शिक्षा लिखा गया है। सबसे प्राचीनतम ग्रंथ ग्रंथ है ये।
प्रतिशाख्य का रचना इसका वामज्य ऋषि ने किया था। शिक्षा की रचना किसने की थी? वामज्य ऋषि ने की थी। शिक्षा को वेद की नाक कहते हैं। तो ये पूछा हुआ क्वेश्चन है कि शिक्षा को जो वेद की नाक है वो क्या है? तो वेद की नाक है शिक्षा, जिसकी रचना करते हैं वामज्य ऋषि। सबसे प्राचीनतम ग्रंथ है, इसका उपयोग किया जाता है। शिक्षा को किस वजह से पढ़ा जाता है? वेदों के शुद्ध उच्चारण के लिए शिक्षा का निर्माण किया गया था। व्याकरण, व्याकरण क्या है? वैदिक शब्दों की मीमांसा के लिए, जो वैदिक शब्द हैं उनकी मीमांसा के लिए व्याकरण है। पांचवी शताब्दी ईसा पूर्व पाणिनि अष्टाध्यायी ने आठ अध्यायों में इसको क्या किया था? पाणिनि ने अष्टाध्यायी नामक पुस्तक लिखी थी, जिसमें इसका वर्णन मिलता है। कात्यायन जटिल शब्दों के वार्तिक रूप से इसका क्या किया गया? व्याकरण को लिखा गया है। तो व्याकरण पाणिनि ने अष्टाध्यायी आठ अध्यायों की एक पुस्तक लिखी है पांचवी शताब्दी ईसा पूर्व में। और व्याकरण को क्या कहा है? वेद का मुख कहा गया है। शिक्षा को क्या कहा गया है? नाक कहा गया है। फिर बाद में व्याकरण को क्या गया है? वेद का मुख कहा गया है। छंद, पिंगल मुनि ने छंद शास्त्र पुस्तक लिखी है, जिसे क्या कहा गया है? वेदों के पैर कहा गया है। तो ये नाम याद रखना है कि छंद नामक जो पुस्तक है वो किसने लिखी है? छंद शास्त्र पुस्तक लिखी है पिंगल मुनि ने। निरुक्त, निरुक्त क्या होती है? भाषा विज्ञान की पुस्तक है निरुक्त पुस्तक। और इस पुस्तक की इसे निघंटु, जटिल शब्दों के लिए कौन सी पुस्तक है? निघंटु पुस्तक है। यास्क ने निरुक्त ग्रंथ लिखा है। तो निरुक्त ग्रंथ किसने लिखा है? यास्क ने लिखा है। जटिल शब्दों के लिए कौन सी पुस्तक है? निघंटु पुस्तक है। निरुक्त का क्या अर्थ होता है? भाषा विज्ञान की पुस्तक है। ये भाषा को समझने के लिए, भाषा के विज्ञान को समझने के लिए भाषा विज्ञान की पुस्तक वेदांग के अंतर्गत कौन सी है? निरुक्त है। वेद का कान किसे कहा गया है? तो वेद का कान कौन सी है? निरुक्त है। वेदों के पैर कौन है? छंद है। ज्योतिष, ज्योतिष क्या होते हैं? शुभ समय की गणना कौन करता है? ज्योतिषी शुद्ध शुभ समय की गणना इस पुस्तक में बताया गया है। ज्योतिष नामक ग्रंथ में शुभ समय की गणना के लिए इसकी रचना की गई है। ज्योतिष की प्राचीनतम ग्रंथ वेदांग ज्योतिष ही है। रचना किसने की थी? ज्योतिष की लगदू मुनि थे, लगद मुनि थे, उन्होंने ज्योतिष की रचना की थी। इसे क्या कहा गया है? वेद का नेत्र कहा गया है। छठा लास्ट है वेदांग। कल्प, कल्प यानी कर्म कांडों से संबंधित नियमों के बारे में इसमें संकलन किया गया है इसमें। और पुस्तक है कल, कल्प, कल्प जो पुस्तक है वो किससे संबंधित है? कर्म कांडों से संबंधित है। कर्म कांडों के जो नियम है उनको बताया गया है, कल्प में लिखा गया है कल्प पुस्तक में। और इसकी रचना की थी गौतम ऋषि ने। कल्प की रचना किसने की थी? गौतम ऋषि ने की थी। सूत्र ग्रंथों को ही कल्प सूत्र कहा गया है। वेद के हाथ और कल्प को क्या कहा गया है? वेद के हाथ कहा गया है।
कल्प सूत्रों का जो तीसरा भाग है उसमें कल्प सूत्रों के तीन भाग हैं। जो कल्प सूत्र बताया मैंने कि जो सूत्रों सूत्र ग्रंथ को क्या कहा गया है, कल्प सूत्र कहा गया है। जो ये जो कल्प सूत्र है उसके तीन भाग हैं, एक तो गृह सूत्र, एक धर्म सूत्र, एक स्रोत सूत्र। ये तीन बताए गए हैं कल्प सूत्र में। गृह सूत्र में क्या होगा, गृहस्थ कर्तव्यों का पालन के बारे में बताया गया गृह सूत्र में। धर्म सूत्र में किसके संबंधित बताया गया, सामाजिक धार्मिक कर्तव्यों का जो वर्णन है वो धर्म सूत्र में मिलता है। स्रोत सूत्र, स्रोत सूत्र में क्या मिलता है, यज्ञ से संबंधित जो नियम है वो स्रोत सूत्र से मिलता है। स्रोत सूत्र के सूत्र के अंतर्गत ही आता है शुल्ब सूत्र। शुल्ब सूत्र में क्या है, यज्ञ वेदी का निर्माण प्रक्रिया और उसका नाप है वो शुल्ब सूत्र में लिखा हुआ है। और शुल्ब सूत्र किसका पार्ट है, स्रोत सूत्र का पार्ट है। और ये स्रोत सूत्र है वो किसका पार्ट है, कल्प सूत्र का पार्ट है। तो कल्प सूत्रों के कितने भाग हैं, तीन भाग हैं। एक तो गृह सूत्र हो गया, एक धर्म सूत्र हो गया, एक स्रोत सूत्र हो गया। तो स्रोत सूत्र यानी यज्ञ से संबंधित नियम है उनके बारे में बताया गया है। यज्ञ की वेदी का निर्माण किस प्रकार से हो और उसका नाप किस प्रकार से हो, अगर आपको यज्ञ करवाना है तो वो किसमें मिलता है, हमें जानकारी सोलहवें सूत्र में मिलती है। रेखा गणित की प्राचीनतम पुस्तक भी है सोलहवें सूत्र। तो ये याद रखेंगे कि रेखा गणित की सबसे प्राचीनतम पुस्तक कौन सी है, सोलहवें सूत्र है, क्योंकि इसमें क्या बताया गया है, रेखा गणित के माध्यम से यज्ञ वेदी का निर्माण किस प्रकार से होगा और उसका नाप किस प्रकार से आपको बनाना है। नेक्स्ट आता है स्मृति ग्रंथ। ये वेदांग आप समझ गए। अब पढ़ेंगे वेदों के अध्ययन के लिए किसकी ज़रूरत होती है, हमें वेदांग की आवश्यकता होती है, क्योंकि हमें शिक्षा शिक्षा किस प्रकार से होना चाहिए, किस प्रकार से कल्प होना चाहिए, किस प्रकार से ज्योतिष होना चाहिए, किस प्रकार से आरुक्ति होना चाहिए, ये सभी जानकारी होने के बाद में वेदों का क्या होता है, अध्ययन होता है। इस वजह से वेदांग पहले पढ़ने चाहिए। अब आते हैं स्मृति ग्रंथ। स्मृति ग्रंथ देखो, स्मृति ग्रंथ को धर्मशास्त्र भी कहा गया है। तो ये स्मृति ग्रंथ को और किस नाम से जानते हैं हम, धर्मशास्त्र कहा गया है। हिंदू विधियों का इसमें स्मृति ग्रंथ में वर्णन मिलता है। धर्म सूत्र से ही स्मृति ग्रंथों का विकास हुआ है। कौन सा है ये जो धर्म सूत्र है, इसी से किसका निर्माण हुआ है, स्मृति ग्रंथों का विकास हुआ है। सबसे प्रमुख स्मृतियाँ कौन सी हैं अपनी, मनुस्मृति प्राचीनतम संस्कृति स्मृति है ये, प्राचीनतम स्मृति रचना इसकी करने वाले थे शुंग, जो शुंग काल था उसमें इसकी मनुस्मृति की रचना हुई थी। तो सबसे प्राचीनतम स्मृति कौन सी है, मनुस्मृति है। इसकी रचना कौन से काल में हुई थी, तो शुंग काल में मनुस्मृति की रचना होती है। बाकी मिलती है हमें नारद स्मृति, याज्ञवल्क्य की स्मृति मिलती है हमें, पाराशर स्मृति मिलती है, कात्यायन स्मृति मिलती है, गौतम स्मृति मिलती है, वशिष्ठ स्मृति स्मृति मिलती है, देवल स्मृति मिलती है। ये कवि क्या है, प्रमुख स्मृतियाँ हैं। जो स्मृति ग्रंथ है उनका विकास कहाँ से हुआ है, तो धर्म सूत्र से किसका विकास हुआ है, स्मृति का विकास हुआ है। मनुस्मृति पर टिकना, टीका लिखने वाले विद्वान, जो मनुस्मृति है सबसे पुरानी स्मृति, उस पर टीका लिखने वाले विद्वानों के नाम है गोविंद राज, मेधातिथि, रामचंद्र फलुक भट्ट और सर्वज्ञ नारायण। इन सभी ने क्या लिखी है? मनुस्मृति पर टीकाएँ लिखी हैं। नारद स्मृति पर टीका लिखने वाले विद्वान का नाम क्या है? असहाय। विज्ञानेश्वर ने मिताक्षरा नामक टीका लिखी है। तो एक नाम और आता है कि विज्ञानेश्वर ने कौन सी टीका लिखी है? तो मिताक्षरा टीका लिखी है। अब पुराण पढ़ेंगे हम। पुराण क्या है? प्राचीनतम आख्यान है पुराण। पुराणों की संख्या टोटल कितनी है? कितने हैं पुराण? तो पुराणों की संख्या आठ है। उप पुराणों की संख्या, पुराण भी है और पुराणों की उप पुराण है, तो पुराणों की संख्या आठ है और उप पुराणों की संख्या देखते हैं तो टोटल कितनी आती है? अठारह आती है। पुराणों की संख्या आठ, उप पुराणों की संख्या अठारह है। सबसे पुराना पुराण का नाम क्या है? मत्स्य पुराण। अगर पूछा जाए कि सबसे पुराना पुराण कौन सा है तो मत्स्य पुराण है। विष्णु पुराण, विष्णु पुराण है, उसमें भारत का वर्णन किया गया है। जो पुराण आठ है उसमें सबसे पुराना पुराण कौन सा है? मत्स्य पुराण है। और जो विष्णु पुराण है उसे भारत का वर्णन हमें देखने को मिलता है। तो भारत का वर्णन हमें किसमें, कौन से पुराण में देखने को मिलता है? तो विष्णु पुराण में देखने को मिलता है। और भारत के बारे में देखो क्या लिखा हुआ है इसमें विष्णु पुराण में कि समुद्र के उत्तर में और हिमालय के दक्षिण में भारतवर्ष स्थित है। ये विष्णु पुराण में लिखे हुए वर्ड हैं कि समुद्र के तो उत्तर में है और हिमालय के क्या है, दक्षिण में भारतवर्ष स्थित है। तो भारत का वर्णन कौन से पुराण में मिलता है? विष्णु पुराण में मिलता है। सबसे पुराणों की संख्या है आठ। सबसे पुराना पुराण है मत्स्य पुराण और भारतवर्ष का वर्णन मिलता है विष्णु पुराण में। उप पुराणों की संख्या टोटल कितनी है? अठारह। विष्णु पुराण में मौर्य वंश का भी उल्लेख मिलता है। अपने भारतवर्ष का उल्लेख मिलता है, उसके साथ विष्णु पुराण में मौर्य वंश का उल्लेख मिलता है। जो वायु पुराण है उसमें गुप्त वंश का आ, हमें उल्लेख मिलता है। तो ये पूछा हुआ क्वेश्चन है कि विष्णु पुराण में कौन से वंश का उल्लेख मिलता है? तो मौर्य वंश का उल्लेख मिलता है, भारतवर्ष का उल्लेख किया गया है। जो वायु पुराण में उसे गुप्त वंश का उल्लेख मिलता है। जो मत्स्य पुराण में पुराण है उसे शुंग वंश और साप्ताहन वंश के बारे में जानकारी मिलती है। ये तो हो गए पुराण। अब हम पढ़ेंगे रामायण। रामायण की रचना करने वाले थे वाल्मीकि। सबको पता है कि रामायण की रचना किसने की थी? वाल्मीकि ने की थी। रचना इनकी इसकी होती है रामायण की पांचवी ईसा पूर्व से पांचवी शताब्दी के मध्य रामायण की क्या मानी गई है कि पांचवी शताब्दी में रामायण की रचना हो गई है। करने वाले थे वाल्मीकि। चौबीस हजार श्लोक हैं इसमें, चौबीस हजार चौबीस हजार श्लोक हैं टोटल रामायण में। रामायण का अंतिम रूप से संकलन वह गुप्त काल में हुआ। अगर रामायण का अंतिम रूप से संकलन देखें तो गुप्त काल में अंतिम रूप रामायण को दिया गया था। सात कांडों में इसको विभाजित किया गया है। बाल कांड व उत्तर कांड सबसे आखिर में रचे गए हैं। तो टोटल कितने कांडों में इसका विभाजन किया गया है? तो सात कांडों में विभाजित है ये रामायण।
जिसमें दो कांडों के नाम आते हैं, एक तो बालकांड, एक उत्तरकांड। ये क्या है, सबसे आखिर में रचे हुए हैं। तो आ जाए कि रामायण है उसमें टोटल कितने कांड हैं, तो सात कांड हैं, और जिनमें से बालकांड और उत्तरकांड का सबसे आखिर में रचे हुए कांड है। सबसे गुप्त काल में इसकी अंतिम रचना होती है। चौबीस हजार श्लोक हैं इसमें, और पांचवी शताब्दी में इसका क्या हुई थी, रचना हुई थी। रामायण है। अब महाभारत, महाभारत हम पढ़ेंगे। रचना किसने की थी, वेदव्यास जी ने की थी। प्रारंभ में इसमें देखो महाभारत की रचना तीन चार स्टॉपों में हुई है, उससे उसका नाम भी चेंज कर दिया गया। सबसे पहले महाभारत की रचना किसने की थी, महाभारत की रचना की है वेदव्यास ने। प्रारंभ में इसमें कितने थे, आठ हजार आठ सौ श्लोक थे। तब इसे क्या कहा जाने लगा, जब इसमें महाभारत में आठ हजार आठ सौ श्लोक थे तब इसे जय संहिता कहा जाता था। बाद में चौबीस हजार श्लोक होने पर इसे क्या कहा जाने लगा, भारत कहा जाने लगा। बाद में गुप्त काल में श्लोक और बढ़े। गुप्त काल में इसमें कितने हो गए, एक लाख श्लोक हो गए। एक लाख श्लोक होने पर इसे क्या कहा जाने लगा, महाभारत कहा जाने लगा। तो सबसे पहले महाभारत को क्या कहा जाता था, जब आठ हजार आठ सौ श्लोक थे तब इसे बोलते थे जय संहिता। जब इसमें चौबीस हजार श्लोक हो गए तब इसे भारत कहा जाने लगा। और गुप्त काल में जब इनकी संख्या बढ़ गई, एक लाख हो गई, तब इसे महाभारत कहा जाने लगा। भार महाभारत को महाभारत का पांचवों महाभारत को पांचवा वेद कहा जाता है। चार वेद हैं, उसके बाद में पांचवा वेद कौन सा है, महाभारत को ही कहा गया है। महाभारत में अठारह पर्व हैं। टोटल कितने पर्व हैं महाभारत में, अठारह पर्व हैं। भगवत गीता महाभारत के भीष्म पर्व का ही भाग है। और भीष्म पर्व का कौन सा भाग, भीष्म पर्व कौन से भाग में आता है, तो छठवां पर्व। भगवत गीता अगर पूछा जाए कि भगवत गीता महाभारत के कौन से पर्व में है, तो भीष्म पर्व पर्व में है। और भीष्म पर्व कौन सा है, छठा पर्व है। महाजनपद काल के बारे में हम देखते हैं कि महाजनपद काल क्या है। छठी शताब्दी ईसा पूर्व के काल को महाजनपद काल कहा गया है। और उत्तर भारत में छठी शताब्दी जब हुई तब छठी शताब्दी ईसा पूर्व के समय के काल को उत्तर भारत में दूसरा नगरीकरण होना शुरू हो गया था। धीरे धीरे जो पहला नगरीकरण होता है भारत में वो सिंधु काल के टाइम में माना गया, और दूसरा काल है महाजनपद काल का माना गया। छठी शताब्दी ईसा पूर्व आते आते क्या हो गया था, दूसरी नगरीकरण होना शुरू हो गया था। बौद्ध धर्म के अंगुत्तर निकाय ने सोलह महाजनपदों का उल्लेख किया है। जो ये महाजनपद हैं उनके उल्लेख हमें कहाँ से मिलते हैं, तो एक तो बौद्ध धर्म से मिलते हैं, एक जैन धर्म से मिलते हैं। बौद्ध धर्म का तो अंगुर अंगुत्तर निकाय नाम था, उसने क्या किया, सोलह महाजनपदों का उल्लेख किया है। जबकि जैन धर्म का है एक ग्रंथ भगवती सूत्र ग्रंथ है, उससे हमें किसको मिलती जानकारी मिलती है कि सोलह महाजनपद थे। अब देखते हैं कि इनके बारे में ये पूछा जाता है कि जो महाजनपद है उनकी राजधानी के बारे में क्वेश्चन आता है। तो सबसे पहले देखो काशी की कहाँ पे है राजधानी, वाराणसी, कौशल की है श्रावस्ती, श्रावस्ती अयोध्या, अंग की है चंपा, मगध की है गिरिब्रज और राजगृह है मगध की, वज्जी वज्जी की है विदेह और मिथिला, वत्स की है कौशाम्बी, मल्ल की है कुशीनास और पावापुरी, चेदी की है सोथीवती और सुक्तिमुक्ति, अवंती की है उज्जैनी और महिष्मती, अस्मक की है पोतन, पांचाल की है अहिछत्र और काम्य काम्यपक्ष, कुरु की है इंद्रप्रस्थ, सूरसेन की है मथुरा, मत्स्य की है विराटनगर, गांधार की है तक्षशिला, कंबोज की है हाटक या राजपुरा। ये पूछे हुए क्वेश्चन है। राजधानी महाजनपद और राजधानी काफ़ी बार पूछा भी जाता है। काशी की कहाँ पे है, दोबारा देख लेते हैं। काशी की वाराणसी है, कौशल की श्रावस्ती है, अंग की चंपा है, मगध की गिरिब्र गिरिब्रज और राजगृह है, वज्जी की है विदेह और मिथिला है, वत्स की कौशाम्बी है, मल्ल की कुशीनारा और पावापुरी है, चेदी की सोथीवती या सुक्तिमुती है, अवंती की उज्जैनी और बहिष्मती है, अस्मक की पोतन है, पांचाल की अहिछत्र और काम्पी काम्पेक्ष है, कुरु की इंद्रप्रस्थ है, सूरसेन की मथुरा है, मत्स्य की विराटनगर है, गांधार की तक्षशिला है, कंबोज की हाटक या राजपुरा है। बाकी ये आपका आपको संपूर्ण वैदिक काल के बारे में जितनी भी जानकारी थी वो आपकी कंप्लीट हो गई। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे अपने संपूर्ण मौर्य काल के बारे में। Okay, thank you for watching my video.